तो चलिए स्वागत करते हैं आप सभी आंगनबाड़ी सेविका बहनों का पोषण ट्रैकर ऐप की एक और नई अपडेट में। जैसा कि आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं कि पोषण ट्रैकर ऐप का 18.1 एक नया अपडेट आ चुका है। तो आइए जानते हैं किस प्रकार का ये अपडेट है। और जैसे कि बहुत सारी आंगनबाड़ी बहनें 18.0, जैसा कि अभी आप हमारे स्क्रीन पर जो ये अपडेट देख रहे हैं 18.0, उनका अपडेट नहीं हो पाया था, तो कोई दिक्कत नहीं है। अब आप लोगों का जो 18.1 का अपडेट आया है वो आसानी से आपका अपडेट हो जाएगा। और इस अपडेट में आप लोगों के लिए एक और नया फीचर लाया गया है, जैसे कि फिर से ये जो डैशबोर्ड 18.0 का दिखा रहा था, फिर से इस डैशबोर्ड को चेंज कर दिया गया है। अब सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं के पोषण ट्रैकर ऐप में किस प्रकार से डैशबोर्ड दिखाने वाला है, किस प्रकार से फिर से कौन सा फंक्शन कहां पे ऐड किया गया है, इसकी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में मिलने वाली है। तो अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, बहनों तक शेयर भी कीजिएगा। यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अपना छोटा भाई समझ के इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। जैसे कि सबसे पहले हम यहाँ से पोषण ट्रैकर ऐप को यहाँ से काट लेते हैं। काटने के बाद आपको क्या करना है कि आपको अपने प्ले स्टोर में आ जाना है। यहाँ पे लिखेंगे पोषण ट्रैकर। पोषण ट्रैकर लिख के जैसे ही सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे अपडेट देखने का ऑप्शन आ जाएगा। पिछला जो अपडेट था उसमें बहुत सी आंगनबाड़ी बहनों का अपडेट शो नहीं कर रहा था, तो अब कोई दिक्कत नहीं है। सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं के पोषण ट्रैकर ऐप में ये वाला अपडेट ज़रूर शो करेगा। देख सकते हैं ये लेटेस्ट अपडेट 24 जनवरी 2023 को यानी आज ही आया है। और यहाँ पे पहला अपडेट क्या है, redesign of the home page, यानी कि आप लोगों का जो 18.0 का होम पेज दिखा रहा था उसको फिर से रीडिज़ाइन किया गया है। चलिए देखते हैं वो कैसा डैशबोर्ड रहेगा। उसके बाद है कोड ऑप्टिमाइजेशन और माइनर बग फिक्सेस, ठीक है। तो आप लोगों को सिंपली क्या करना है, यहाँ से अपने पोषण ट्रैकर ऐप को 18.1 का जो अपडेट है उसको अपडेट कर लेना है। ये अपडेट आप लोगों का जल्द ही हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। जब तक ये अपडेट हो रहा है आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो फाइनली हमारा यहाँ पे पोषण ट्रैकर ऐप जो है वो अपडेट हो चुका है, ठीक है। अपडेट होने के बाद ये इंस्टॉल हो रहा है, थोड़ा सा और वेट कर लेते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे हमारा पोषण ट्रैकर ऐप जो है वो इंस्टॉल भी हो चुका है। अब हम लोग सिंपली यहाँ से पोषण ट्रैकर ऐप को ओपन कर लेते हैं। जैसे ही आप लोग ओपन करेंगे तो आप लोगों का जो पोषण ट्रैकर ऐप है फिर से यहाँ पे डैशबोर्ड आप लोगों का चेंज होके आएगा कुछ इस प्रकार से, जैसा कि अभी आप हमारे स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। अब यहाँ पे समझिएगा कि कौन सा कैटेगरी कहाँ पे ऐड किया गया है और किस प्रकार से आपको इस नए डैशबोर्ड पे काम करना है, ठीक है। वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो जैसे कि यहाँ पे हम पहले नंबर पे आपको दिखा देते हैं कि यहाँ पे जो बेनिफिशरी है उनका लिस्ट यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे। किसी भी बेनिफिशरी को न्यू रजिस्ट्रेशन या कुछ भी उसमें अपडेट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं। और एक यहाँ पे नीचे ऑप्शन दिया गया है रजिस्टर बेनिफिशरी, यहाँ से भी जाके किसी भी बेनिफिशरी को आप लोग ऐड वगैरह कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा यहाँ पे डेली ट्रैकिंग का जो ऑप्शन दिया गया है इस पे अगर आप लोग क्लिक करते हैं तो जो आप लोग अटेंडेंस वगैरह जो इसमें बनाते हैं वो यहाँ पे खुल के आ जाएगा और यहाँ से आंगनबाड़ी केंद्र का स्टेटस और बच्चों का अटेंडेंस यहाँ से आप लोग बना सकते हैं। एक बात का ध्यान दीजिएगा कि पहले वाला अपडेट में आप लोग देख पा रहे थे कि यहाँ पे एरो का आप लोग का एक निशान दिया रहता था, जिससे कि आप लोग यहाँ से बैक कर लेते थे और होम पेज पे चले जाते थे। तो यहाँ से वो ऑप्शन हटा दिया गया है। आपको क्या करना है, एक बात का ध्यान रखना है कि अगर आपको होम पेज पे आना है तो सीधे आपको क्या देखना देखने को मिलेगा, यहाँ पे होम पेज का जो ऑप्शन है इस पर आप क्लिक करते हैं तो आप लोग डायरेक्टली होम पेज पे आ जाते हैं। फिर बेनिफिशरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो बेनिफिशरी वाली कैटेगरी में चले जाते हैं। तो इस प्रकार से आप लोगों को यहाँ पे ऑप्शन ऐड किया गया है। ये जो एरो वाला निशान है उसको हटा दिया गया है, तो आप लोग इस बात का भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों का होम विजिट यहाँ पे दिया गया है, यहीं से जाके आप लोग जो भी होम विजिट वगैरह आप लोग करते हैं यहाँ पे आके अपना होम विजिट आके कंप्लीट कर सकते हैं। कितना कंप्लीट है उसको भी देख सकते हैं, कितना छूटा हुआ है उसको भी आप लोग यहाँ से आके देख सकते हैं, ठीक है। दूसरा ऑप्शन भी है, जैसे कि 18.0 में आप लोगों को देखने को मिल रहा था, यहाँ पे नीचे चौथे नंबर ऑप्शन में आके यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे भी होम विजिट दिया गया है। ये होम पेज से भी आप लोग होम विजिट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद चलिए आगे देखते हैं, फिर से हम यहाँ पे होम पेज पे आ जाएंगे। होम पेज पे आने के बाद एक और ऑप्शन जो ऐड किया गया है, जैसे कि यहाँ पे माइग्रेट बेनिफिशरी, यानी अगर किसी गर्भवती महिला को माइग्रेट करना हो तो यहाँ पे वो लाभार्थी का नाम शो कर देगा, तो आप लोग यहाँ से आसानी से उसको माइग्रेट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आधार वेरीफाई किसी का करना हो तो यहाँ से आके आधार वेरीफाई कर सकते हैं। न्यू रजिस्ट्रेशन यहाँ से आके या कुछ भी प्रोफाइल अपडेट वगैरह करना है तो यहाँ से भी कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद आगे बढ़ते हैं। आगे यहाँ पे एक नया डैशबोर्ड को ऐड किया गया है। जैसे कि यहाँ पे इस डैशबोर्ड के बारे में बताने से पहले आप लोगों को एक और बात क्लियर कर देना चाहता हूँ। देखिए, ये जो poshan tracker App 18.0 जो अपडेट आया है, ये अभी नया नया अपडेट होके आया है। तो आप लोग इस डैशबोर्ड पर क्लिक करेंगे तो आपका पोषण ट्रैकर ऐप यहाँ से बैक हो जाएगा। चलिए यहाँ पे हम करके दिखा देते हैं। जैसे ही हम लोग डैशबोर्ड पे क्लिक करते हैं और कुछ इस प्रकार से हम लोग देखते हैं तो यहाँ पे हमारा पोषण ट्रैकर ऐप यहाँ से बैक होके कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाता है। जैसे कि ये नया नया अपडेट आया है, इसी कारण से हो सकता है तो आप लोगों को पोषण ट्रैकर ऐप में इस प्रकार की प्रॉब्लम देखने को मिल जाए। हालांकि ये प्रॉब्लम जल्द ही ठीक हो जाएगी, ठीक है। तो इस डैशबोर्ड के अंदर आप लोगों को यहाँ पे होम विजिट और ग्रोथ मॉनिटरिंग के बारे में सभी डिटेल्स दिया गया है। जैसे ही आप लोग इसको ओपन करते हैं तो कुछ टाइम बाद आपका यहाँ से बैक होकर फिर से चला जाएगा। तो, तो आपको इस प्रकार से यहाँ पे प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। जैसे कि आपका फिर से यहाँ पे देख सकते हैं बैक हो चुका है, लोगों को इसी प्रकार से प्रॉब्लम हो सकती है। तो इस प्रकार से आप लोगों का 18.1 का जो ये अपडेट आया है वो कुछ इस प्रकार से काम कर रहा है। और जैसे कि यहाँ पे जो मोड वाला ऑप्शन है जिसमें कि आप लोग इवेंट वगैरह, आधार वेरीफाई और जो भी डिटेल्स आप लोग को यहाँ पे 18.0 में देखने को मिल रहा था वो कुछ इस प्रकार से ही आप लोग को देखने को मिलेगा। तो पोषण ट्रैकर ऐप की ये 18 पॉइंट आप लोगों को ये अपडेट कैसी लगी आप लोग हमें कमेंट करके बताइएगा। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी में। अगर पोषण ट्रैकर ऐप से रिगार्डिंग कोई भी आप लोगों को सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में आके पूछ सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।